हेलो फ्रेंड्स मैं आज स्वागत करता हूँ आपका अपने चैनल पर आज जो करेंट अफेर का हम लोग डिसकस कर रहे हैं बहुत दिनों से यह प्रिवियस एक साल का करेंट अफेर हम लोग और टॉपिक वाइज डिसकसन कर रहे हैं ठीक है तो उसमें जो आज का टॉपिक है टेनिस टेनिस है आज टेनिस जो गेम होता है वो आज का टॉपिक है उसमें हम लोग जानेंगे कि टेनिस से रिलेटेड कौन कौन से कप होते हैं कौन कौन से ट्रोफी होते हैं जो टेनिस से रिलेटेड है और उसके रनर अप कौन है और उसके जो विनर है वो कौन है और बारे में भी बात करेंगे इसके जो विनर है जो मेन सिंगल्स के विनर, विमन सिंगल्स का विनर, मेन का डबल्स का विनर, विमन का डबल्स का विनर और मिक्स डबल्स का विनर ठीक है इसके जो विनर है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे और ठीक है तो इससे पहले वीडियो को लाइक भी चरूट किजएगा और सेयर करना कभी नहीं भूलिएगा ताकि जो आपके फ्रेंड है वो भी ये वीडियो देखकर इसका लाव उठा सके आप हमें फेस्बुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं वहां पर भी अपडेट वीडियो का राता है क तो यह है कि टेनीस में कितने सारे गेम होते हैं उसका लिस्ट है इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जो सिड्नी ओपन होता है वो टेनीस से रिलेटेड हुए है और उसके इस बार के विनर जो है पैत्रा क्योतोगा चेक गंडाज के है और जो इसका रान आड़ अप ह उसके बाद है होपमेंड कप, होपमेंड कप के विजयता है, स्विटजर्लेंड और जो डनर आप है वो जर्मनी, उसका डेविस कप है, डेविस कप इसके विजयता कुडेशिया और विजयता जो है डनर आप इसका फ्रांस, ठीक है, उसका संघाई मास्टर्स है, संघाई मास बोर्ना कोरिच ठीक है तो ये उतना ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है कि रान अर बूर विनर का नाम ध्यान रखना इससे कुश्चन नहीं आते हैं विनर और रान अर दो किससे कुश्चन नहीं आते हैं कुश्चन आते हैं कि Sydney Open किस गेम से डिलेटेड या तो वो आपको ध्यान रखना है कि Sydney Open किसे रिलेटेड है, Hotman Cup किसे रिलेटेड है, Davis Cup किसे रिलेटेड है, Davis Cup एक फुटबॉल में भी होता है और टेनीस का भी होता है, ठीक है, अगर टेनीस और फुटबॉल दोनों में से कोई एक ही option रहेगा, अगर दोनों रहेगा तो दोनों सही होगा, ठीक है, उस तरह संगाई, Masters है, Lever Cup है, यह सब आपको Cup का देन नाम इसमें ध्यान रखना है, इसमें टेनीस से रिलेटेड कौन कौन से Cup है, और आप अगर इसको ध्यान रख सकते हैं, इसके winner और जो runner up है, उसका नाम तो आप और भी अच्छा है, लेकिन यह question नह जो है, उसका winner है, रफेल नडाल, और यह महिला एकल का जो winner है, वो इसका सिमोना हालेप, ठीक है, उसके बाद वासिंग्टन ओपन है, उसके पुरूस और महिला, पुरूस का जो मतलब मेन का सिंगल से, एलेक्जेंडर, ज्वेडेव और जो विमन का सिंगल से, उसका स्वे सानिय हमिर्जा की जोडी दाड भी रहती है किसी किसी गेम में, ठीक है, मिमन सिंग आ हूँ, डवल्स में, यह साथ में कहलती है, कभी सानिय हमिर्जा के साथ भी, स्वेडलाना, कुछनेघ सो आए, ठीक है, उसके बाद है, रॉस मालेन, ग्रास कोट च fallait चेंपियनसीप, ठी गेस्टेक गेस्केट एंड विमन सिंगल्स के विजयता है एलेक्स जुद्रा कुरुनिक ठीक है इस्तामबूल ओपन टैनिस चेंपियंशिप है इसमें टैनिस लगा हुआ है तो आप ऐसे ही ध्यान रहो जाएगा लेकिन यह है रोस मालेन ग्रास कोट चेंपियंशिप ग्रास कोट ग्रास कोट से आप ध्यान रख सकते हैं यहां से आप इसको ध्यान रख सकते हैं ठीक है तो यहां से आप इसको ध्यान रख सकते हैं ठीक है तो यहां से आप इसको ग्रास कोट से ध्यान रख सकते हैं और इसमें तो टैनिस लगा हुआ है तो यहां से आप इसको ध्यान इसको जो इस्ताम्बूल ओपन टेनिस चेंपिसिप इसके में सिंगल्स के जो विनर है वह taarho daniel और जो इसके runner-up है वह ओ मालेक जाजरी है ठीक है उसके बाद है मियामी ओपन ठीक है रियामी ओपन है मियामी उपन है उसके जो winner है वो जॉन इसनर और जो यह मैन का जो singles का winner है वो जॉन इसनर और women singles का winner जो है Sloan Stephens ठीक है तो यह जो है कुछ important जो trophy होते हैं वो है जो cup होते हैं मतलब यह सब tennis related जो है वो important उसको आपको दिखान रखना हैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ठीक है उसके बाद जो है हम लोग बात करेंगे जो grand slam है चार वो उसके बाड़े में जो grand slam एक stilion open होता है सबसे पहले यह जन्वरी के time में होता है ठीक है जन्वरी में होता है यह एस्ट्रियन ओपन सबसे पहले साल के सुरुवाती में ठीक है वो यह सबसे पहला यह बात ध्यान में रखना है जरूरी कि जो हार्ड कोट पे दो ग्रेंट स्लेम होता है एक एस्ट्रियन जो साल के सबसे सुरू में होता है और एक है यूएस ओपन जो साल के सबसे लास्ट में होता है ठीक है US Open यह दोनों hard coat पे होता है ठीक है और Wimbledon जैसा के मापको पहले बता चुके है Wimbledon जो होता है grass coat पे होता है Wimbledon जो है वो England में होता है ठीक है और इसको Wimbledon बोलते है यह grass coat पे होता है, grass मतलब घास का coat होता है, ठीक है, इससे related बहुत सारे question आते रहते हैं, ठीक है, और एक है, जो clay वाला coat है, वो french open का होता है, french open जो होता है, वो clay वाले coat पे होता है, ठीक है, तो आपको यह सब चीज, बहुत ज़्यादा, सबसे ज़्यादा important यही है, ठीक है, क को ध्यान रखना ज़रोगी है, जो साल का सबसे पहला, जो है, वो Australian open और सबसे लास्ट वाला जो है, US open, लगवग सेप्टेमबर, अक्टूबर का और के आसपास होता है, US open, तो यह दोनों जो होता है, हार्ड coat पे होता है, ठीक है, और Wimbledon, जो है, Wimbledon, जो England वाला है, वो घास के coat पे होता है, grass coat पे और clay के coat पे जो होता है, वो French open होता है, ठीक है, French open आपका clay के coat पे होता है, ठीक है, और Australian open और US open में बहुत सारा जो है, relation सेम है, ठीक है, हम लोग इसको अच्छे से देखेंगे, जो इसके जो winner है, जो Australian open का, जो दोनों hard coat पे होता है, तो इसमें runner-up तो नहीं के बड़ावर पुछता है कोई भी एकजाम है runner-up जो आपको नहीं के बड़ावर पुछेगा ज्यादा important runner-up नहीं है लेकिन जो यह है यह बहुत ज्यादा important है winner का नाम तो winner का नाम हम लोग अच्छी से ध्यान रखेंगे runner-up अगर time ले आपको तुझे आप ध्यान रख लेजेगा लेकिन यह ज्यादा important नहीं है ठीक है तो इसका जो एस्ट्रिलियन ओपन और यूएस ओपन का है वो प्रूस singles यानि main singles के जो winner है नोका नवाक जोकविच यह दोनों सेम है यानि कि इस्ट्रिलियन ओपन भी इन्हों नहीं जीता है और यूएस ओपन भी इस नहीं जीता है नवाक जोकविच नहीं ठीक है नवाक जोकविच आप देख लिजे यहाँ पर USपन नुओ आग जोकविच नहीं जीता है ठीक है सर्विया के नुओ आग जोकविच अन्हों नहीं जीता है ठीक है आ उसके बाद इसके जो Women Singles के विनर है Naomi Osaka Naomi Osaka ये भी सेम है Australian Open भी जीता है इन्होंने Japan की है Naomi Osaka और US Open भी इन्होंने जीता है US Open 2018 का है क्योंकि 2019 में भी तक US Open अभी नहीं हुआ है September, October में होता है और 2019 का Australian Open वो जन्वरी में ही हो चुगा है इसलिए उसका हम लोग बात कर रहे हैं ठीक है नवाक जोकोविच और नवामी उसागा ये दोनो मेन और विमेन का जो सिंगल से वो दोनों जीता है इनों है ठीक है क्योंकि दोनों हार्ड कोट पर होता है इसलिए हम लोग इस याद रखने के लिए बस इतना बोलना है कि जो दोनों Australian Open और US Open जो हार्ड कोट पे होता है दोनों का मेन का जो विनर है सेम है नौक जोकोविच और दोनों का जो विमन सिंगल्स का विनर है नौमी उसाका वो भी सेम है ठीक है उसके बाद है कि मेन डवल्स ठीक है मेन डवल्स और विमन डवल्स और निक्स डवल्स ठीक है यह आपको ध्यान रखना होगा यह ज्यादा पुस्ता भी नहीं है वैसे यह जो डवल्स का है प्लेयर का नाप वो नहीं के वरावर पुस्ता है ठीक है लेकिन आप इसको सकते हैं ठीक है ध्यां रखने के लिए आप पहले उसको इस को इसंगल्स को आप ध्यां रख लैजे उसके बाद पर उसको फ्रेंज ओपन के सिंगल्स है ठीक है और फिंच वाहलन डालनी जीता है इस्पें के रफेंड़न रडाल है और वीमन का जो सिंगल्स है वो सीमोना हालेप तीक है सीमोना हालेप ने जीता है उसके बाद विंबल्डन का नवाँक जोकविच और एंजली केड़बर तो इस तरह से दिख सकते हैं कि नवाँक जोकविच ने टोटल तीन ग्रेंड स्लेम जीते हैं ठीक है एक हि hiking बादा मेने के पिछले बादा मेने की बात करें तो तीन ग्रेंड नोवाउक जो कोई कोई लिचिता हैं ठीक है सिर्फ जो फ्रेंचोपन था यानिके जो clay पे होता था, clay वाला game, clay court पे उन्होंने उसको नहीं जीता है, बाकी तीनों जीता है game, ठीक है, singles, men singles, ठीक है, इस तरह से हम लग इसको ध्यान रख सकते हैं, और angelic caregiver जो है, वो जर्मानी के, जर्मानी के जर्मानी के जो है, ये angelic caregiver उन्होंने महिला यूप का जो singles है, जो women singles है, इन्होंने इसको जीता है, ठीक है, अब उसके बाद है, कि PRA Hughes, Harvard, जो देखिए, ये Proust singles, जो है, Proust singles, Proust doubles, जो men's doubles है, Australian open और French open, दोनों के same है, ठीक है, इस तरह से हम लोग ध्यान रख सकते हैं, कि, जो men's doubles है, वो Australian open और French open के same है, वो PRA Hughes, Harvard और Nicholas Mouth, ठीक है, ये दोनों same है, समझा, ये, मतलब Australian open और French open के same है, इस तरह से हम लोग इसको ध्यान रख सकते हैं, और ये दोनों का तो, यानि कि, जो Australian open और French open, जो साल का पहला दो है, उसका men's doubles का winner सेम है, और जो बचा दो बांकी, उसके भी men's doubles के winner जो है, दोनों same है, ठीक है, ये आ गया है, माइक ब्राइन, jack sock, और ये माइक ब्राइन, jack sock, यानि कि, जो है, ये Australian open और French open के same है, और उसके बाद Wimbledon और US open के same है, ठीक है, इस तरह से हम लोग इसको ध्यान रख सकते हैं, ठीक है, उसके बाद, कैसी कैसी relation ध्यान रखना है, वो आप ध्यान रख लीजे कि, सबसे पहल है, first और second का, जो है, men's का doubles का winner same है, और उसके बाद, जो है, first और second का, जो men's doubles है, वो same है, उसके बाद, third और fourth का men's doubles same है, उसके बाद देख लीजे, कि second और third, जो है, second और third, जो women's doubles है, second और third का women's doubles, वो दोनों same है, ठीक है, second और third का women's doubles, जो है, वो same है, इस तरीके से में लोग देख सकते हैं, second और third का, जो है, कैटरेना, सीनिया कोवा, और बारबोडा, क्रेजी कोवा, ठीक है, यह दोनों चेक कंडाज के हैं, तो यहां से, इसको हम ध्यान रख सकते हैं, ठीक है, और उसके बाद, जो है, बाकी सबाब को ध्यान रखने पड़ेंगे, ठीक है, जो women's doubles है, women's doubles, सामन्था, स्टो सूर, और ज्ञांग, स्वाई, यह जो है, आपको ध्यान रखना होगा, यह दोनों विनार है, एस्टिलियन ओपन के, ठीक है, और उसके बाद, जो इसके, जो mixed doubles है, उसका, बारबोडा, क्रिज कोव, और राज इवराम, ठीक है, यह दोनों विनार है, मिक्स डवल्स के, उसके बाद, यह तो आपको ध्यान ही है, यह सेकेंड और थाड का, कैटरीना, और बारबोडा, चेक गन्राज का, ठीक है, उसके बाद, जो mixed doubles का विनार है, फ्रेंच ओपन का, यह चीनी तापे की, लतीशा चान, और इवान डोडिंग, कुरिशिया के, ठ जो विम्बलडन का, विम्बलडन का, जो mixed doubles का विनार है, वो, अलेक्संडर पेया, और निकोल, मेलीचर, ठीक है, उसके बाद, यूएस उपन का, जो, women doubles का विनार है, आसले बर्टी, खोको, वेंडे, विगे, ठीक है, और जो mixed doubles का विनार है, वो, बेथानी, Mentex Sense और Jamie मड़े यह सब ज्यादा important है आप इसको भी ध्यान रख सकते हैं अगर टाम मिले तो आप इसको पर लिजएगा screenshot ले सकते हैं आप इसका ठीक है screenshot ले करके आप इसको पर सकते हैं अगर इसका PDF चाहिए तो आप जो टेलिग्राम का जो ग्रूप है हमारा उसको जोइन कर सकते हैं वहाँ पर PDF अफलोड हो जाएगा ठीक है तो इस तरह से आज का जो है यह tennis related आपके लगबग सारी बात हो गई और उमिद करते हैं आपको अच्छे से समझ में आओगा इस से रिलेटेड अगर कोई भी dot है कोई भी feedback है तो आप comment section में आईए और वहाँ पर आप फूस सकते हैं ठीक है फ्रेंट्स, thanks for watching my videos अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए दोस्तों के साथ share कीजिए और चैनल को अभी तक subscribe नहीं किए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ठीक है फ्रेंट्स, तो आने वाला जो हमारा वीडियो है वो जो अलग तरह के टुर्नामेंट है जितने साथे उसके बारे में लोग बात करें ठीक है फ्रेंट्स, thank you